हाल ही में Dutch open source website Oryx ने अपनी एक खुफिया रिपोर्ट में यह बताया कि रूसी सेना ने Ukraine में अपने जंग के दौरान दो तिहाई से ज़्यादा tank खो दिए हैं। फरवरी 2022 के हमले से शुरू होने के बाद आज तक मॉस्को ने अप्रोक्सीमेटली 3000 टैंकों को जंग में उतारा है। रिपोर्ट में यह बताया गया कि इसमें 1200 से ज़्यादा tank पूरी तरह तबाह हो चुके हैं, वहीं 100 से ज़्यादा बहुत बुरी तरीके से खराब हो चुके हैं। रिपोर्ट में इस भारी नुकसान का कारण यूएस और यूके द्वारा दिए गए एंटी tank मिसाइल्स को बताया जा रहा है। साथ ही यूक्रेनी सेना की माइंस और आर्टिलरी ने भी बड़ी भूमिका अदा की है। रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि रूस को इतना ज़्यादा नुकसान हुआ है कि उन्होंने सोवियत एरा के बहुत पुराने T fourteen Armata main battle tanks को भी इस समय लड़ाई में उतारा हुआ है। आपको बता दूं कि हाल ही में 9 मई को रशिया द्वारा विक्ट्री डे परेड को सेलिब्रेट किया गया था, जिसमें एक ही tank को परेड में शामिल किया गया था जो कि स्टालिन एरा का था। रिसर्चर्स का ऐसा मानना है कि ये कहीं ना कहीं दर्शाता है कि रशिया को Ukraine युद्ध में काफ़ी नुकसान हुआ है।